हेलो फ्रेंड स्वागत है आप सभी का अपने चैनल दैग जाम तक पे फ्रेंड आज के इस वीडियो में हम लोग अस्पीडी पॉब्लिकेशन के इंटर अस्तरिये सियुक्त परिच्छा जो है इसके लिए समाना देन को कवर करने वाले हैं इससे पहले हम अल्रेडी जो है 1-7 सेट तक कवर करा दिया है अभी तक आप लोग नहीं देखें तो जा करके चैनल के प्लेलिस्ट में दे दिया गया है वहाँ से आप लोग जो है 1-7 वीडियो को देख लेंगे उसके बाद जो है आज की इस वीडियो में हम लोग सेट नमबर 8 को कवर कराएंगे इसमें जो है 1-6500 बस तुनीष्ट प्रस्ण है उसके सेट नमबर 8 को आज की इस वीडियो में हम लोग कराने वाले हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है और विहार एंससी की तयारी कर रहे हैं तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे साथ ही अपने बेल आइकन को भी प्रेस कर दिजेगा ताकि इस पे जितने भी वीडियो बने वो आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे तो चली फ्रेंट आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं मिट्टी का अध्यान क्या कलाता है मिट्टी के अध्यान की बात करें तो मिट्टी का अध्यान जो है ये पेडोलाजी कलाता है अगला प्रशन है की पुरानी जलोड मिट्टी को क्या का जाता है पुरानी जलोड मिट्टी की बात करें पुरानी जलोड मिट्टी को ये बांगर कहा जाता है और नई जलोड मिट्टी को खादर यहाँ पुरानी पुछा तो पुरानी को ये बांगर कहा जाता है अगला है कि सौंपसेन कहां की मुल्ग जन जाती है सौंपसेन की बात करें तो आंग जन जाती का जो निवास अस्थान है ये छोटा अनमान है छोटा अनमान इसका राय टेंसर हो जाएगा जीलो के अध्यान को क्या का जाता है जीलो का अध्यान जो है जीलो का अध्यान ये निम्नो लौजी का लाता है तो अपसन है इसका राय टेंसर हो जाएगा निम अगला प्रशन है कि धुएधार जाल परपात की किस नदी पर अस्थित है। पर अस्तित है और यह जो है करनाटक में अस्तित है शिप समुद्रम जलपरपात किस नदी पर अस्तित है शिप समुद्रम जलपरपात की बात करें तो सिप समुद्रम जलपरपात जो है यह कावेरी नदी पर अस्तित है दचिन गंगा या फिर बिर्द गंगा की बात करें तो जो है गोदावरी नदी का लाती है तो गोदावरी अप्संस इसका राइट एंसर जगा असम का सोक किस नदी को का जाता है असम का सोक की बात करें तो भ्रहंपूतर नदी को जो है असम का सोक का जाता है अगला प्रशन है कि भारत की जलवाईू है भारत के जलवाईू की बात प्रकार के जिल है चिलका जिल की बात करें, तो यह जो है लेगून जिल है, तो लेगून अप्सन डीज का राइट एंसर हो जगा, बिसु का सबसे बड़ा मानव निर्मी जिल कौन सा है, बिसु का सबसे बड़ा मानव निर्मी जिल जो की मेड जिल है, अगला परशन है कि उडिसा का सुक किस न तो इसके लिए जो है, लेटराइट सबसे उत्तम मिट्टी है, चाय की खेती के लिए लेटराइट मिट्टी, अडवान निकवार की सबसे उची चूटी है, अनवान निकवार की बात करें, तो अनवान निकवार की जो है, यह सबसे उची चूटी है, यह सैडल पीक है, तो सै सरवाधिक सिधी बाने वाली नदी है ये जो है सरवाधिक सिधी बाती है लाल मिट्टी में किसका अधिकता होती है लाल मिट्टी की बात करें तो लाल मिट्टी में जो है आईरन अउकसाइड की अधिकता होती है आईरन अउकसाइड की अधिकता जो कि लाल मिट्टी में होती तो प्रवाल अप्शन बीज का राइट इन्स रो जगा नर्वदा और ताप्ती लशदिप का निर्मान हुआ है लशदिप की बात करें तो लशदिप का जो निर्मान हुआ है ये प्रवाल से हुआ है तो प्रवाल अप्शन बीज का राइट इन्स रो जगा काली मिटी का निर्वान किस चटान से तूटने से होता है काली मिटी का निर्वान ये जो है विसाल्ट चटान के तूटने से होता है कपास की खेती के लिए उत्तम मिटी है कपास की खेती की वात करें अगला प्रशन है कि पंबम दीप किसके मद अस्थित है पंबम दीप की बात करें तो पंबम दीप जो है ये भारत और श्रिलंका के बीच अस्थित है अगला प्रशन है कि किस दीप का नाम बदलकर अब्दुलकलाम दीप कर दिया है अब्दुल कलाम दीप की बात करें यह वेल दीप का नाम बदल कर अब्दुल कलाम दीप कर दिया है अगला प्रशन है कि तमिलांडू के तटों पर या फिर कॉरू मंबनल तट पर जाड़े के दीनों में वर्षा किस मांसून के कानण होती है कुरो मंदर टट या फिर तमिलांडू टट की बात करें तो इसमें जो है जाड़ा के दिनों में वर्षा होती है ये उत्तर पुर्वी मांसून या फिर लौटता हुआ मांसून के कारण होती है तो आप सने इसका राइट एंसर हो जाएगा भारत में अधिकांस वर्षा होती है भारत में अधिकांस वर्षा की बात करें तो दच्छिन पच्छमी मांसून से भारत में सरवाधिक वर्षा होती है लच्दिप के लोग कौन सी भासा बोलते है लशदिप की बात करें तो इसके जो लोग हैं ये मल्यालम भाला भासा बोलते हैं मल्यालम भासा जो कि लशदिप के लोग बोलते हैं नवीन जलोड मिटी को क्या का जाता है नवीन जलोड मिटी की बात करें तो नवीन जलोड मिटी को जो है खादर मिटी कहा जाता है दच्छिन भारत की सबसे लंबी नदी कौने दच्छिन भारत की सबसे लंबी नदी जो की गुदाबरी नदी है गुदाबरी नदी जो की दच्छिन भारत की सबसे लंबी नदी है बिहार का सोक किस नदी को कहा जाता है ब्यार के सोक की बात करें तो ब्यार का सोक जो है ये कोसी नदी को कहा जाता है अगला प्रशन है कि रवी फसल की बुआई कव की जाती है रवी फसल की बुआई की बात करें तो रवी फसल की बुआई जो है ये अक्टूबर नॉमबर में की जाती है खरीब फसल कौन सी है खरीब फसल की बात करें तो खरीब फसल जो है मक्का जो है एक खरीब फसल है चना मटर जो यह जो है रवी फसल है तो हमक्का अपसंस इसका राइट इंसर हो जाएगा अगला प्रश्ण है कि लच दीप में दीपो की कुल संख्या कितनी है लच दीप में दीपो की कुल संख्या टोटल लच दीप में दीपो की संख्या जो है यह टोटल जो है 36 है तो अप्सन 20 का राइट एंसर हो जगा 36 खरीब फसल की बुगाई कब की जाती है खरी फसल की बुगाई की बात करें तो खरी फसल की बुगाई जो है यह जून जुलाई में की जाती है रवी फसल कौन सी है रवी फसल की बात करें तो रवी फसल जो है गेहू जो है एक रवी फसल है तो गिहों option A, इसका right answer हो जाएगा चलिए अब हम लोग अगले प्रश्ण को देखते हैं अगले प्रश्ण है कि नागलेंड राजी की राजभासा किया है नागलेंड की बात करें तो राजभासा जो है ये अंग्रेजी है अग्रेजी जो है नागलेंड की राजभासा है राष्णिय स्वयवीन अनुसंधान किंदर कहां अस्थित है राष्णिय स्वयवीन अनुसंधान किंदर जो की इंदावर में अस्थित है भारत का सबसे उचा वांद है भारत की सबसे उचा वांद की बात करें तो टीहरी बांद जो है यह भागिरेंग तीन नदी पर है और यह जो है भारत का सबसे उचा बांद है भारत का पर्थाम राश्टिय पार्क है भारत का पर्थाम राश्टिय पार्क जो कि जीम कारवेट नेशनल पार्क है तो अपसने इसका राइट एन सबज़ेगा जीम कार कि यह केरल में अस्तित है कि नाप्था जागडी जलविदूत पर्योजना différents तो यह सतलज नदीपर अस्तित है नाप्था जागडी जो कि सतलज नदी पर अस्तित है नागार जुन सागर पर्योजना किस नदी पर है नागार जुन सागर पर्योजना जो कि कृष्णा नदी पर अस्तित है कुलार की खान किस लिए परसिद है कुलार की खान की बात करें तो यह मेघाले में अस्थित है हेरा कुंडवांद कहां अस्थित है हेरा कुंडवांद की बात करें तो हेरा कुंडवांद महानदी पर अस्थित है और यह जो है ओडिशा में अस्थित है पानिपत भारत के किस राज में पानिपत की बात करें तो पानिपल जो है यह भारत के हर्याना राज में अस्थित है सर्दार सरोवर पर्योजना कहा में अस्थित है सर्दार सरोवर पर्योजना की बात करें तो सर्दार सरोवर पर्योजना जो है यह गुंजरात में अस्थित है और यह जो है नर्मदा नदी पर अस्थित है वन अनुसंधान संस्थान कहा है वन अनुसंधान संस्थान जो की देरा दुन में अस्थित है अजयोध्या किस नदी के तट पर अस्थित है अगला प्रशन है कि दाची ग्राम राश्टी उदान कहां अस्थित है दाची ग्राम जो कि जम्मू कास्मीर में अस्थित है थीन वांद किस नदी पर अस्थित है थीन वांद की वात करें तो थीन वांद जो है ये राविन नदी पर अस्थित है उरी जल बिद्वत परियोजना कहा में अस्थित है ये उरी जल बिद्वत परियोजना उरी जो कि जम्मु कस्मीर में अस्थित है मानस राष्टी उद्धान कहां अस्थित है मानस की बात करें तो मानस राष्टी उद्धान जो है ये असम में अस्थित है केसर उत्पादक का एकमात राज है केसर उत्पादन की बात करें तो केसर उत्पातक का एक मात राज जो कि जमू कस्मीर है नंद कानन उद्धान कहा अस्तित है नंद कानन उद्धान की बात करें तो ये उद्धान जो है उडिशा में अस्तित है नंद कानन राइश्टी उद्धान जो कि उडिशा में अस्तित है अलमाटी वांद किस नदी पर अस्थी थे अलमाटी वांद की बात करें तो अलमाटी वांद जो है ये कृष्णा नदी पर अस्थी थे तो कृष्णा अपसन डीज का राइट इंसर रो जगा भारतिय लौ अनुसंधान सस्थान कहा है भारतिय ला अनुसंदान संस्थान जो की राची में अस्थित है भारतिय ला अनुसंदान केंद्र जो की राची में अस्थित है भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है भारत का सबसे लंबा बांध जो की हिराकूंड बांध है और यह जो है महा नदी पर अस्थित है और यह जो है उडिशा में अस्थित है समुद्री उत्पादों का सबसे बड़ा उत्पादक है समुद्री उत्पादों का सबसे बड़ा उत्पादक जो की केरल है तो केरल इसका राइट इन सलोजेगा इडुक की पर्योजना किस नदी पर अस्थित है अगला प्रशन है कोईल कारो विधूत पर्योजना की बात करी तो यह जारखन में अस्थित है हुंडुरु जल पर पात किस नदी पर अस्थित है तो राजस्थान ऑप्शन बी इसका राइट इंसर हो जाएगा हैदरावाद किस नदी के तड़ पर अस्थित है भारत का पर्थम पर्मानु विश्फोट का परिचन जो है कब किया गया था भारत का पर्थम पर्मानु विश्फोट का परिचन जो है यह 18 मई 1994 को किया गया था तो अप्शन यह इसका राइट इंसर हो जाएगा अगला प्रशन है कि भारत का पर्थम जलवेधुत सेयंत्र कहां में अस्तित है भारत का पर्थम जलवेदू सेयंत ये जो है ये दारजिलिंग में अस्तित है तो दारजिलिंग option 20 का right answer हो जाएगा अगला प्रशन है कि पुसकर जील कहां अस्थित है पुसकर जील की बात करें तो पुसकर जील जो है पुसकर जील ये जो है अजमेर में अस्थित है और ये जो है राजस्थान में है कौफी का सबसे बड़ा उतपादक कराजी कौन सा है कौफी की बात करें तो कौफी में जो ह करनाटक सबसे बड़ा उत्वादक का राज्य है अगला प्रशन है डिगवोई तेल चेतर कहां अस्तित है डिगवोई की बात करें डिगवोई जो है यह असम में अस्तित है और यह जो है तेल चेतर है अगला प्रशन है कि नेशनल गैलेरी ओफ पोट्रेट नेशनल गैरी और पोट्रेट कहां अस्तित है नेशनल गैरी और पोट्रेट के बात करें तो यह जो है चंडी गड़ में अस्तित है सूरत किस नदी के तड़ पर अस्तित है सूरत की बात करें सूरत जो है यह तापती नदी पर अस्तित है गुम्तेश्वर की मूर्ती कहां अस्तित है गुम्तेश्वर की मूर्ती के बात करें तो गुम्तेश्वर की मूर्ती जो है गुम्तेश्वर की मूर्ती ये जो है करनाटक में अस्तित है गोरकपुर किस नदी के किनारे अस्तित है गोरकपुर जो है ये राप्ति नदी के तटपर अस्तित है मल्टी आर्ट केंद्र भारत भौन कहा अस्तित है मल्टी आर्ट केंद्र जो कि भारत भौन ये जो है भौपाल में अस्तित है अगला प्रश्ण है कि स्री नगर किस नदी के तड़ पर अस्तित है श्री नगर की बात करें तो ये जहेलम नदी के तड़ पर अस्तित है जो कि मद्ध पर्देश में अस्ती थे दावोल विद्धुत परियोजना कहां अस्ती थे दावोल विद्धुत परियोजना दावोल की बात करें तो यह जो है महराष्ट में अस्ती थे मेट्टूरबांद किस नदी पर अस्ती थे मेट्टूरबांद की बात करें और योजना किस नदी के तड़ पर अस्तिते हैं सनाल की वात करें तीवाजय चेनाओ नदी के तड़ पर अस्तिते हैं नेशनल बूर्ड आफिस और नेशनल बूर्ड फॉसिल पार्क कहां अस्तिते हैं नेशनल बूर्ड फॉसिल पार्क जो की जैसल मेर में अस्तिते हैं तोड़ा जनजाती से संबन्दित है आगला प्रशन है कि नेहरु परवता रोहन संस्तान कहा अस्तित है नेहरु परवता रोहन संस्तान जो कि उत्राखंड में अस्तित है तो उत्राखंड अपसंटी इसका राइट इंस रोजेगा अगला प्रशन है कि तीन प्रशित बौध अस्तल जो की रतनागिरी ललित गिरी उदाईगिरी ये जो तीनों है ये किस राज में अस्तित है ये तीनों जो की उडिशा में अस्तित है जो की तीनों जो है बौध अस्तल है रतनागिरी ललित गिरी उदाईगिरी अगला प्रशन है कि केवला देव घाना पच्छी अवेरन कहा अस्तित है गांधी सागर किस नदी पर अस्तित है गंगा सागर प्रोजक्ट किस राज में अस्तित है गंगा सागर प्रोजेक्ट के बाद करें तो यह जो है उत्रा खंड में अस्तित है गोबा राज की अधिकारिक भासा क्या है गोबा राज की अधिकारिक भासा जो की कोकनी है कोकनी जो की गोबा राज की अधिकारिक भास्षा है अगला प्रशन है कि फिल्म और टेलिवीजन संस्थान कहा अस्थित है फिल्म और टेलिवीजन संस्थान जो कि पूने में अस्थित है तो पूने अप्शन सीज का राइट इन सरो जएगा अगला प्रशन है कि बगली हारी बांद किस नदी पर बनाया गया है बगली हारिवांद जो कि चिनाव नदी पर बनाये गया तो चिनाव अफसंसीस का राइट इन सरज़ेगा अगला प्रशन है कि हुसाइन सागर जिल कहा अस्तित है हुसाइन सागर जिल की बात करें तो हुसाइन सागर जिल जो है ये तिलंगाना में अस्तित है अगला प्रशन है कि हरिहरनात के मंदिर कहां अस्तित है हरिहरनात के मंदिर जो है ये सोनपूर में अस्तित है सोनपूर में जो है हरिहरनात के मंदिर अस्तित है अगला प्रशन है कि इंडियन इंसुचीट ओफ पेट्रोलियम कहां अस्तित है अगला प्रश्ण है कि भारत का पत्थम नगर निगम कहां में शृपीत किया गया। अगला प्रश्ण है कि राष्टिय बनस्पति और नुसंधान संस्थान कहां थी थी। अगला प्रशन है कि हिमाले प्रवाता रोहन संस्थान जो की दारजिलिंग में अस्तित है तो दारजिलिंग अप्सन भी इसका राइट इंसर रजएगा अगला प्रशन है कि जादू गोड़ा किसलिए प्रसिद है जादू गोड़ा की बात करें तो जादू गोड़ा जो है ये इरुएंडियम के लिए प्रसिद है शिफ सकती सपूत अस्तूप कहा अस्तित है शिफ सकती अस्तूत की बात करें तो शिफ सकती अस्तूत जो है ये र राष्टी पोशन संस्थान जो कि हैदराबाद में अस्थी थे राष्टी पोशन संस्थान जो कि हैदराबाद में अस्थी थे राष्टी पोशन संस्थान जो कि हैदराबाद में अस्थी थे चिनाओ को हिमाचल परदेश में किस नाम से जाना जाता है भारत का सबसे स्वच्छ सहर कौन है भारत का सबसे स्वच्छ सहर जो की इंदोर है सरवन वेल गोला कहा स्थित है सरवन वेल गोला की बाद करें तो सरवन वेल गोला जो है ये करनाटक में अस्थित है जैन धर्म का परशिद पाली ताना मंदिल कहा स्थित है जैन धर्म का परशिद पाली ताना मंदिल जो है ये गुंजरात में अस्थित है अगला प्रशने कि वायल एबम नेचुरल गैस कमिशन का मुख्याले कहा असती थे वायल एबम नेचुरल गैस कमिशन का मुख्याले जो है यह यह देहरा दूर में ऐस्थी थे एखेसर किया अगला प्रस्थ क्वेश트 की होगा यह जो है इंडरा गांधी इंडरा गांधी बोटेनिकल गार्डेन कहा थे एखेसर पंदी कमीठेस कि यह जो है राय वलेली में अस्तिते तो राय वलेली आप्सन से इसका राइट इन सरो जगा चार मिनार कहां स्तिते चार मिनार के वाद करें तो यह जो है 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 धरावाद में स्तिते चार मिनार है धरावाद नवेली ताप बिदुत पर्यूजना केंद्र कहां स्तिते नवेली त बिदुत किंद्र ये तमिलांडो में अस्तित है किस बंदरगा को मुगल काल में काबुल का मक्का कहा जाता था काबुल का मक्का जो है मुगल काल में ये जो है सूरत बंदरगा को कहा जाता था तो सूरत अपसंस इसका राइट इंस लजगा अगला प्रश्ण है कि केंदरिये खाद परधो के अनुसंधान केंदर कहा असती थे जगदीश चंद्रवश्व भारतिय बनस्पती राश्टिये बनस्पती अनुसंधान केंदर कहा असती थे जगदिश चंद्रबशु भारतिय बनस्पती उद्धान किंद्र जो है इसका जो है ये कुलकता में अस्थित है तो कुलकता आप्षन डीश का राइट इन सरो जगा है अगला प्रश्ण है कट्पुतली लोक नीर्थ किस राज से समंदित है कटपुतली लोक नीर्थ की बात करें, तो यह जो है राज अस्थान से शमंदित है अगला प्रश्णला है कुड़न कुलंप पावर अस्टिशन कहा इस्थित है यह जो है तमिलानदू में अस्थित है नेशनल इंस्चीट ओफ सोलर इनरजी कहा इस्थित है नेशनल इंस्टिट ऑफ सोलर इनर्जी जो है ये गुरू ग्राम में अस्थित है तो आपसे ने इसका राइट एंसर हो जाएगा गुरू ग्राम राजिव गांदी राश्टिय यूवा विकास शंस्थान कहा श्थित है राजिव गांदी राश्टिय यूवा विकास शंस्थान जो है ये तमिलांडू में श्थित है तो अपसे ने इसका राइट एंसर हो जगा तमिलांडू अगला प्रशन है कि मांसिक स्वास्त ये वंतंत्र का विग्यान राष्टिय संस्थान का अस्थित है मांसिक स्वास्त ये वंतंत्र का विग्यान राष्टिय संस्थान जो है ये भेंगलूरू में अस्थित है बेंगलूरू अपसंसे इसका राइट इन सरोजेगा तो फ्रेंड हमने जो है आज सारे प्रश्ण को कवर करा दिया है जो किशी इट आठ का था इसमें लगबग जो है डेट शूप प्रश्ण को हमने कवर कराया है तो आपको वीडियो कैसे लगी आप लोग कमेंट में जरूर बतायेगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप लोग जो है लाइक कर देंगे अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कियें तो सब्सक्राइब कर देंगे साथ ही अपने दोस्तों के साथ भी अधिक से अधिक सेर कर दीजेगा चलिए तो फ्रेंड अब हम लोग अगले वीडियो में लेगे आज के लिए इतना है जैहिंग